के कोड़र ना संक्रमन की दोर्व हान विद्द्धियाले वबहा महाः विद्ध्यालों के बंदक रा दिया था तता छात्रों को होने वाली परिच्छा के लिए भीसासके दारा विद्धियाले निया। वहीं अन्तीम वर्स के चात्रों की परिचाहें उत्तक पुस्तिका की माध्यन से की जाएंगी एवं 30 सितंबर तक परिच्छा परणाम भी घूसेट की जाएंगे जबकी एक अक्टूबर से ने शिच्छन सत्र को प्रारम के जाएगा इस आसे की जानते हरे विस्दाले के प्र तोना की वज़े से परिच्छाहें बारबार लेट रतीफ हो रही है अब परिच्छा जैसे आधेश आगे हैं तो कब से कब तक रहेगी और क्या विवस्थाएं कि जा रही है वें यह का प्डाएं और रास्टी आपडा है और इसका ऐसा स्वरूप है कि परिच्छाहों के के लिए जो विवस्थाएं चाहिए वही परहेज के रूप में इस मर्ज की अपनी एहतियात हैं इस contradictory इस्तिती को मेनेज करने में हमें ही नहीं हमारे प्रत्य पुछ चीस्तर को भारी कठिनाई और नेने की असुविधा जहलनी पड़ी है लेकिन इसके बाद भी माननी विश्व विद्याले अनुदान आयक के हमारे अध्यक्षजी एमेचाइडी के हमारे जिम्मेदार अधिकारी गन तथा अन्य और पदेन जो प्राधिकारी हैं वे तथा हमारा माननी राजभवन मानी उच्चे सिक्षा विभाद सबने पुर्जोर प्यास करके हम सभी विश्व द्यालेओं को मद्य प्रदेश में एक टार्गेट दिया है लक्ष दिया है और उनकी योजना के मुताबिक हमको हरालत में 30 सितंबर तक परिक्षाएं ही नहीं अपित परिक्षाओं के उपरान प्रायोगित तथा लिखित अंकों को सयोजित करके बच्चे को चात्र को परिक्षाथी को उन्हें एक अप्टूबर से नए सेसन में चाहे वर्चुली चाहे बहुतिक रूप से अगर परिस्तितिया सामाने रही तो परिक्षाएं चला कर सिक्षा के सत्र के लेट हो जाने पर उसे फिर से रेगुलराईज करने की कारियोजना का लक्षय है अभी फिलाहाल प्रतम दृष्टेया हम सब लोगोंने परिक्षा की गोपनी और परिक्षा विभाग की तयारियों की कल मैंने एक बज़े समिक्षा की है और उस समिक्षा से बड़े संतोष जनक परिणाम आये हैं और मैंने राजय सासन के साथ अपना संकल्प व्यक्त किया है यह हम 15 स्थिती में 18 सितंबर से अपनी परिक्षा हैं शुरू करके इन्हें 5 दिनों की समयावदी में या एक सप्ता की समयावदी में पूरी करके और इसी बीच हम अपने प्रायोगी कंकों को महाविद्यालियों से गुला कर पहले उनकी फीडिंग करके रखेंगे और अग्रणी महाविद्याले के माध्यन से उत्तरकुस्तिकाओं का संकलन करके सध्धांदिक प्रश्णपत्रों का भी तुरित मुल्यांकन कराकर सीगराती सीगर रजल्ट देकर एक अप्टूबर से मध्य प्रदेश मार्गदर्शी सिध्धांत की अकादमिक कलेंडर की व्यवस्थाओं और प्राध्धानों के अमसार निश्चित रूप से अपने इस कुरोना काल की असामाने परिस्थिती में भी जैसी भी परिस्थिती रहेगी सामाने परिस्थिती होने पर भौतिक रूप से कख्षाओं का संचालन असामाने परिस्थितियां ही बने रहने पर वर्चोली ये आभासी कख्षाओं को संचालित करके इस आपदा के दुस्प्रभावों से दो-दो हाथ करके अपने बच्चों के भविष्य को बरबाद न होने से बचाने की फुर्जोर पोसिस करेंगे